चौसठवां अध्याय राजा नृग का वृतांत। श्री शुकदेव जी बोले, हे परीक्षित, एक समय यदुवंशियों के कुछ बालक खेलते खेलते द्वारिका के एक उपवन में चले गए। वहां पर प्यास के कारण उन्होंने एक कुएं में उझक कर देखा तो उस कुएं में एक विचित्र जंतु उल्टा लटक रहा था। उन्होंने रस्सों तथा कांटों के द्वारा उसे बाहर निकालने का बहुतेरा प्रयत्न किया, किंतु वह इतना भारी था कि वे उसे निकालने में असमर्थ रहे। उन्होंने श्री कृष्ण के पास आकर उसका हाल कहा तथा यह प्रार्थना की कि उस गिरगिट को कुएं से बाहर निकाल दीजिए। उनकी बात सुनकर श्री कृष्ण उस कुएं के पास जा पहुंचे। वहां जैसे ही उन्होंने चरण गिरगिट के शरीर से स्पर्श कराया, वैसे ही वह उत्तम वस्त्र आभूषणों से युक्त राजाओं के समान दिव्य स्वरूप में परिवर्तित होकर श्री हरि के चरणों में गिर पड़ा तथा स्तुति करता हुआ कहने लगा, हे प्रभु, आपने मुझे अपना दर्शन देकर कृतार्थ किया है। आपके समान मुझ जैसे अधर्मी को सुख पहुंचाने वाला अन्य कोई नहीं है। यह देखकर प्रद्युमन आदि बालकों ने आश्चर्यचकित होकर श्री श्याम सुंदर से पूछा, हे प्रभु, यह दिव्य स्वरूप कौन है तथा किस अपराध के कारण गिरगिट हो गया था? यह सुनकर श्री कृष्ण ने उससे कहा, हे दिव्याकृति, तुम अपना सब भेद समझाकर कहो। उस समय उसने हाथ जोड़कर इस प्रकार कहा, हे प्रभु, आप तो सब कुछ जानते हैं, फिर भी यदि पूछना चाहते हैं तो मैं बताता हूँ। मैं पूर्व जन्म में राजा इक्ष्वाकु का पुत्र राजा नृग था। उस जन्म में मैं दस सहस्त्र गौएं प्रतिदिन दान करता था। एक दिन मैंने जो गौ दान कर दी थी वह मेरे यहाँ लौट आई। अनजाने में मैंने उसे एक दूसरे ब्राह्मण को दान कर दिया। जब दूसरा ब्राह्मण उस गौ को लेकर अपने घर चला, उस समय पहले ने उसे पहचान कर झगड़ा किया। मैंने उन्हें बहुत समझाया कि तुम दोनों में से कोई एक लाख रुपए लेकर इस गौ को छोड़ दो। तब वे नाराज होकर गौ को मेरे पास ही छोड़कर चले गए। जब मेरी मृत्यु हुई तो धर्मराज ने उसी अपराध के कारण मुझे गिरगिट का जन्म देकर इस कुएं में डाल दिया तथा कहा कि द्वापर युग में श्री कृष्ण के पाने से तेरी मुक्ति होगी। सो हे महाप्रभु, आज आपके दर्शन प्राप्त कर मैं कृतार्थ हुआ हूँ। अब आप मुझे ऐसा वरदान दीजिए जिससे आपकी भक्ति मेरे हृदय में सदैव बनी रहे। यह सुनकर श्री मुरली मनोहर ने उसे इच्छित वरदान देकर विदा किया। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी ने परीक्षित से कहा, हे राजन, जब राजा नृग देवलोक को चला गया तब श्री कृष्ण ने अपने सभी पुत्रों तथा यदुवंशियों को समझाते हुए यह कहा कि देखो, ब्राह्मणों की महिमा कितनी प्रबल है। मनुष्य को चाहिए कि वह किसी ब्राह्मण का धन कभी न ले। विष खाने से तो एक ही व्यक्ति मरता है, परंतु ब्राह्मण का अंश लेने वाला अपने परिवार सहित नष्ट हो जाता है। जो लोग ब्राह्मण को दिया हुआ दान वापस लेते हैं, वे सहस्त्र वर्षों तक नरक में रहते हैं। तदुपरांत नीच योनि में जन्म लेते हैं। यदि ब्राह्मण तलवार लेकर भी सामने आए तो एक बार उसके चरणों में अपना मस्तक रख देना चाहिए। ब्राह्मणों की सेवा करने वाले मेरे चरणों की भक्ति को पाकर परम पद को पहुंचते हैं। इतना कहकर श्री श्याम सुंदर सबको साथ ले घर लौट आए। पैंसठवां अध्याय बलराम जी का वृंदावन में पहुंचना। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, एक समय श्री श्याम सुंदर तथा बलराम जी राजभवन में बैठे हुए थे। उस समय बलदेव जी ने नंद यशोदा आदि ब्रजवासियों को याद करके श्री कृष्ण से आज्ञा लेकर रथ पर चढ़कर वृंदावन को चल दिए। हे राजन, बलभद्र जी जिस जिस देश में होकर जाते थे, वहीं के राजा आगे आकर उनका सम्मान करके अनेक प्रकार की भेंट देते थे। इस प्रकार कुछ दिनों की यात्रा करके वे उज्जैन में अपने गुरु सांदीपन के दर्शन करते हुए वृंदावन जा पहुंचे। जब ब्रजवासियों ने उनके रथ की पताका देखी तो सभी ग्वाल बाल श्याम बलराम का आगमन जानकर दौड़ते हुए रथ के पास आ पहुंचे। उस समय बलराम जी ने रथ से उतरकर सबको गले से लगाया तथा उनकी कुशल क्षेम पूछी। इस समय किसी ग्वाल ने नंद यशोदा को श्री बलराम जी के आने की खबर दी, तब वे भी उनके पास जा पहुंचे। जब बलराम जी ने नंद यशोदा को आते देखा तो वे आगे बढ़कर उनके चरणों पर गिर पड़े। उस समय नंद जी ने उन्हें आशीर्वाद दिया। यशोदा ने भी उन्हें हृदय से लगाकर आशीर्वाद दिया। उस समय उनके नेत्रों से आंसू की धारा बह चली। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी ने कहा, हे परीक्षित, तदंतर बलराम जी को घर लाकर नंद जी बोले, हे बलदाऊ, राजा उग्रसेन सहित वसुदेव जी आदि सब यादव तथा हमारे प्यारे कृष्ण तो सकुशल हैं। वे कभी हमारी भी याद करते हैं अथवा नहीं? यह सुनकर बलराम जी ने उत्तर दिया, हे बाबा, आपकी कृपा से सब लोग प्रसन्न हैं तथा सदैव आपका गुणगान किया करते हैं। तत्पश्चात जब वे भोजन आदि से निवृत्त होकर घर से बाहर निकले तो यह देखा कि सभी गोपियां तन क्षीण बिखरे के श्री हरि के प्रेम में मतवाली इधर उधर घूम रही हैं। हे परीक्षित, जब गोपियों ने श्री बलराम जी को देखा तो वे अत्यंत प्रसन्न होकर दौड़ती हुई उनके पास आ पहुंची तथा हाथ जोड़कर कहने लगी, हे बलराम जी, हमारे श्याम सुंदर कुशल से तो हैं, वे भी हमें भी याद करते हैं अथवा नहीं? वे जब से यहाँ से गए हैं तब से एक बार भी उन्होंने उद्धव के हाथ योग का संदेशा अवश्य भेजा था, परंतु उसके बाद फिर कोई सुधि नहीं ली। अब वे भला किसी की सुधि क्यों लेंगे? उस समय एक गोपी ने यह कहा कि हे सखी, श्री मुरली मनोहर की प्रीति का भरोसा कौन करे? कहा तो वे राधा के बिना एक पल भी नहीं रहते थे और अब वह बेचारी बरसाने में पड़ी रहती है। हम सब ने भी उनसे प्रीति करके क्या पाया? अब सुनती हूँ कि उन्होंने सोलह सहस्त्र एक सौ राजकन्याओं के साथ विवाह कर लिया है। ऐसी स्थिति में वे भला हमारी याद क्यों करने लगे? यह सुनकर एक अन्य गोपी ने कहा, हे सखी, मुरली मनोहर के अवगुण तो उधो ही आकर सुना गई, अतः उनके लिए पछतावा करना व्यर्थ है।
गोपियों के ऐसे वचन सुनकर श्री बलराम जी ने कहा, हे गोपियों, मैं तुम्हारे ही लिए यहाँ आया हूँ। हम लोग तुमसे लौटकर आने की बात कह गए थे, इसीलिए श्याम सुंदर ने हमें यहाँ भेजा है। अब हम दो महीने तक यहीं तुम्हारे साथ रहेंगे। इतना कहकर बलराम जी ने सब गोपियों को आज्ञा दी कि आज पूर्णिमा की रात है, अतः तुम श्रृंगार करके वन में आओ, वहां हम तुम्हारे साथ रास करेंगे। यह सुनकर सब गोपियां अत्यंत प्रसन्न होकर अपने अपने घर चली गईं। हे राजन, संध्या के समय जब बलराम जी वन में पहुंचे तो सब गोपियां भी उनके पास जा पहुंची। श्री बलराम जी कुंदन के समान शरीर पर नीलांबर धारण किए, अंग प्रत्यंग में आभूषण पहने अत्यंत सुंदर प्रतीत होते थे। उनकी छवि को देखकर सब गोपियां रास लीला करने का अनुरोध कर उठी। उस समय जैसे ही बलराम जी ने हूं कहा, वैसे ही रास लीला की सब वस्तुएं वहां उपस्थित हो गईं तथा यमुना तट पर सुंदर रास मंडल प्रकट हो गया। तब सब गोपियां संकोच त्याग प्रेम पूर्वक वीणा, मृदंग, करताल, उपंग, मुरली आदि बजाती तथा नाचती हुई श्री बलराम जी को रिझाने लगी। इसके बाद बलराम जी भी वरुण देवता द्वारा भेजी गई वारुणी का पान करके उनके साथ रास लीला करने लगे। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी ने कहा, हे परीक्षित, उसी आनंद में श्री बलराम जी ने जल विहार करने का निश्चय करके यमुना को पुकारा, परंतु यमुना जी ने उन्हें मतवाला समझकर उनके आदेशों की उपेक्षा कर दी। तब बलराम जी ने क्रोधित होकर अपने हल की नोक को यमुना में डालकर उसे अपने पास खींचकर स्नान किया। तभी से उस स्थान पर यमुना अब तक टेढ़ी है। यह देखकर यमुना ने अत्यंत भयभीत हो स्त्री रूप धारण करके श्री बलराम जी से प्रार्थना की, हे बलभद्र जी, मैंने आपको पहचाना नहीं, अतः आप मुझे अपनी शरण में आई हुई जानकर मेरा अपराध क्षमा कर दीजिए। बलराम जी ने यमुना का अपराध क्षमा कर दिया। तब हलधर जी सब गोपियों सहित यमुना जल में विहार करने लगे। जल विहार करने के उपरांत जब वे बाहर आए तब तरुण आदि देवताओं ने उनके सम्मुख मोतियों, मणियों तथा वस्त्राभूषणों का ढेर लगा दिया। उन्हें बलराम जी की आज्ञा पाकर सब गोपियों ने धारण किया। तब श्री हलधर जी ने उनके साथ वन विहार किया। हे परीक्षित, इस प्रकार बलराम जी ने चैत तथा वैशाख भर दो महीने वृंदावन में रहकर रात्रि में तो रास विलास करके गोपियों को सुख पहुंचाया और दिन में नंद यशोदा आदि को श्री श्याम सुंदर की चर्चा करके आनंद प्रदान किया। जब श्री बलभद्र जी ने द्वारका जाने की इच्छा प्रकट की तो नंद आदि सभी ब्रजवासियों ने श्री श्याम सुंदर को देने के लिए अनेक प्रकार की वस्तुएं दी। तब वे सब लोगों से विदा लेकर द्वारका को चल दिए और द्वारका पहुंचकर श्री श्याम सुंदर से सब समाचार कह सुनाया।
छियासठवां अध्याय पौंड्रक वध। श्री शुकदेव जी बोले, हे परीक्षित, करुष देश का प्रतापी राजा पौंड्रक काशीपुरी में रहता था। उसके मन में यह इच्छा उत्पन्न हुई कि मैं वसुदेव नाम रखकर स्वयं को हरि का अवतार घोषित करूं तथा अपनी पूजा कराऊं। उसने दो भुजाएं काठ की बनवाकर अपने शरीर में लगवा ली तथा श्री श्याम सुंदर के समान पीताम्बर पहन वैजयंती माला गले में डाल कुंडल पहन लिए। फिर वह अपने हाथों में शंख, चक्र, गदा, पद्म ले काठ के गरुड़ पर सवार होकर चारों ओर घूम घूम कर अपनी पूजा कराने लगा। उसकी यह दशा देखकर लोग आपस में यह चर्चा करने लगे कि एक तो वसुदेव कृष्ण हैं जिन्होंने यदुकुल में अवतार लेकर कंस का संहार किया तथा अब द्वारकापुरी में विराज रहे हैं, दूसरा यह वासुदेव उत्पन्न हो गया है, अतः हम इन दोनों में किसको सच्चा माने। हे परीक्षित, एक दिन पौंड्रक ने एक ब्राह्मण को द्वारका में जाकर कृष्ण से यह कहने को भेजा कि वह हमारी अधीनता माने, अन्यथा हमारे साथ युद्ध करे। पौंड्रक का यह संदेश लेकर वह ब्राह्मण द्वारकापुरी में जा पहुंचा। उस समय श्री श्याम सुंदर ने उसे दंडवत करके यह पूछा कि हे द्विजश्रेष्ठ, आप कहाँ से आए हैं तथा हमारे लिए क्या समाचार लाए हैं? तब ब्राह्मण ने कहा, हे जगतपति, आपके लिए राजा पौंड्रक ने यह कहलवाया है कि मैं वास्तविक वासुदेव हूँ। मैंने भी पृथ्वी का भार उतारने के लिए अवतार ग्रहण किया है। तुम मेरा वेश बनाकर अपने को वासुदेव क्यों कहते हो? यदि तुम त्रिभुवनपति होते तो जरासंध से भयभीत होकर द्वारका में क्यों रहते? अब तुम अपने वसुदेव नाम को त्याग दो, अन्यथा मैं सब यदुवंशियों सहित तुम्हें मारकर पृथ्वी का भार उतारूंगा। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी बोले, हे परीक्षित, जब पौंड्रक के दूत ने इस प्रकार की बातें कही तो श्री श्याम सुंदर सहित सभी यदुवंशी हंसने लगे। तदुपरांत श्री कृष्ण ने उस ब्राह्मण से कहा, हे ब्राह्मण, तुम अपने राजा के पास जाकर यह कहो कि हम तुम्हारा संदेश सुनकर अत्यंत प्रसन्न हुए हैं तथा युद्ध करने के लिए आ रहे हैं। इतना सुनकर वह ब्राह्मण वहां से चलकर काशीपुरी में पहुंच राजा पुंडरीक को सब समाचार कह सुनाया। कुछ दिनों बाद श्री श्याम सुंदर भी यदुवंशियों को साथ लेकर काशीपुरी में जा पहुंचे। जब उन्होंने वहां जाकर अपना पंचजन्य शंख बजाया, तब राजा पौंड्रक युद्ध करने के लिए दो अक्षौहिणी सेना साथ लेकर उनके सामने आ पहुंचा। जब पौमासुर के भाई तथा पौंड्रक के मित्र पार संग्रह नामक प्रयाग के राजा ने यह समाचार सुना तो वह भी पुंडरीक की सहायता करने के लिए तीन अक्षौहिणी सेना लेकर आ पहुंचा। जब युद्ध आरंभ हुआ तो श्री श्याम सुंदर ने राजा पौंड्रक के सामने जाकर उसका मुकुट उतार लिया और हंसते हुए यह कहा, हे राजन, हम तुम्हारे संदेश को पाकर यहाँ आए हैं। यदि तुम अब भी सच्ची बात स्वीकार कर लो तो हम तुम्हें छोड़ देंगे, अन्यथा जान से मार डालेंगे। यह सुनकर भी जब उसने श्री हरि का कहना नहीं माना, तब उनकी आज्ञा से सुदर्शन चक्र ने उस कपट वेशधारी राजा का मस्तक काट लिया। तदुपरांत पार संग्रह का मस्तक काटकर संपूर्ण सेना को भी मार डाला।
उस समय श्री बांके बिहारी की आज्ञा अनुसार पौंड्रक का मस्तक धड़ से कटकर नगर के द्वार पर जा गिरा। हे परीक्षित, जब नगरवासियों ने राज मंदिर में जा राजा पौंड्रक के मरने का समाचार कहा तो उसकी सब रानियां उसके साथ सती हो गईं। उस समय पौंड्रक के पुत्र सुदक्षिण ने क्रुद्ध होकर यह प्रतिज्ञा की कि मैं अपने पिता का प्रतिशोध लिए बिना नहीं मानूंगा। यह प्रतिज्ञा कर श्याम सुंदर को मारने के लिए वह श्री शिवजी का तप करने लगा। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी ने कहा, हे राजन, सुदक्षिण ने निष्ठापूर्वक शिवजी का तप किया। श्री शिवजी ने प्रकट होकर उससे वरदान मांगने के लिए कहा। तब सुदक्षिण ने प्रार्थना की, हे प्रभु, मैं यही चाहता हूँ कि जिसने मेरे पिता को मारा है उसे इसका बदला मिल जाए। यह सुनकर श्री शिवजी ने उत्तर दिया, हे सुदक्षिण, तेरे पिता की बुद्धि उल्टी हो गई थी, अतः यदि तू इसका बदला लेना चाहता है तो उल्टे मंत्र पढ़कर हवन कर। उसके प्रताप से यज्ञ कुंड से कृत्या नामक एक राक्षसी प्रकट होकर तेरी आज्ञा का पालन करेगी। परंतु तू यह ध्यान रखना कि जो लोग हरि भक्त नहीं हैं उन्हीं पर तेरा वश चलेगा। यदि तूने किसी हरि भक्त से विरोध किया तो तेरा प्राण भी जाता रहेगा। इतना कहकर जब शिवजी अंतर्ध्यान हो गए तब सुदक्षिण ने उल्टे मंत्र पढ़कर यज्ञ किया। उसके संपूर्ण होने पर यज्ञ कुंड से कृत्या नामक राक्षसी ने प्रकट होकर यह कहा, हे सुदक्षिण, तेरा शत्रु कहाँ है? तू उसे मुझे बतला। जब सुदक्षिण ने उसे यह बतलाया कि मेरा शत्रु द्वारकापुरी में है तो वह उसी समय मार्ग के वन तथा नगरों को जलाती हुई द्वारकापुरी में जा पहुंची तथा अपने तेज से उस पुरी को भी जलाने लगी। यह देखकर द्वारका वासियों ने अत्यंत भयभीत हो श्री श्याम सुंदर के पास जाकर कहा, हे प्रभु, न जाने कहाँ से एक राक्षसी यहाँ आकर पुरी को जला रही है, अतः आप हमारे प्राण बचाइए। यह सुनकर श्री हरि बोले, तुम लोग धैर्य रखो, उसे अभी मारकर भगाए देता हूँ। इतना कहकर श्री मुरली मनोहर ने सुदर्शन चक्र को यह आज्ञा दी कि तुम कृत्या को भगा दो। यह आज्ञा पाकर सुदर्शन चक्र ने जब कृत्या को काशी तक भगाया तब उसने काशीपुरी में लौटकर सुदक्षिण सहित यज्ञ कराने वाले सभी ब्राह्मणों को मार डाला। तदंतर सुदर्शन चक्र अपनी ज्वाला को मणिकर्णिका कुंड में शांत करके द्वारकापुरी लौट आया। सड़सठवां अध्याय बलराम जी का द्विविद वानर को मारने की कथा। श्री शुकदेव जी ने कहा, हे परीक्षित, द्विविद नामक वानर सुग्रीव के मंत्री मयंदी नामक वानर का भाई तथा भौमासुर का मित्र था। उसके शरीर में दस सहस्त्र हाथियों का बल था। एक दिन जब उसने अपने मित्र भौमासुर के मारे जाने का समाचार सुना तो वह अत्यंत क्रुद्ध हो उसकी मृत्यु का बदला लेने द्वारकापुरी को चला। वह अपनी माया तथा मंत्रों द्वारा जहां ऋषि मुनियों को बैठा देखता वहां मल मूत्र रुधिर आदि की वर्षा करके उनके तप तथा स्थान को भ्रष्ट कर देता था। इस प्रकार सबको दुख पहुंचाता हुआ जब वह द्वारकापुरी में आया तब छोटा सा स्वरूप धारण कर श्री मुरली मनोहर के भवन पर जा बैठा।
उसे देखकर स्त्रियों ने अपने घरों के द्वार बंद कर लिए। उन दिनों बलराम जी रैवत नामक पर्वत पर गए हुए थे। यह जानकर द्विविद ने अपने मन में यह विचार किया कि पहले मैं बलभद्र को ही मार डालूं, बाद में श्याम सुंदर को आकर मारूंगा। यह विचार करके वह रैवत पर्वत पर जा पहुंचा। वहां उसने यह देखा कि बलराम जी मदिरा पान करके गंधर्वों की स्त्रियों के साथ एक सरोवर में जल क्रीड़ा कर रहे हैं। तब द्विविद छोटा सा रूप बनाकर सरोवर के तट पर एक वृक्ष पर जा चढ़ा तथा एक डाली से दूसरी डाली पर उछल कूद मचाने लगा। स्त्रियों के जो कपड़े तट पर रखे हुए थे उन्हें उसने अपने मल मूत्र से नष्ट कर दिया। हे परीक्षित, यह देखकर उन स्त्रियों ने बलराम जी को पुकार कर सब हाल बताया। तब उन्होंने तालाब से बाहर निकलकर उस वानर के ऊपर एक ढेला फेंका। यह देखकर द्विविद ने वृक्ष से नीचे उतरकर स्त्रियों के समस्त वस्त्रों को फाड़ डाला। उस समय जब बलराम जी ने आगे बढ़कर उसे पकड़ लिया तो वह छोटा रूप बनाकर उनके हाथ से बाहर निकल गया। तदंतर पर्वत के समान विशाल रूप धरकर उनसे लड़ने के लिए सामने आया तथा बड़े बड़े वृक्ष एवं शिलाखंड उठाकर उनके ऊपर प्रहार करने लगा। जब श्री बलभद्र जी उसकी ओर हल मूसल उठाकर दौड़े तब उसने एक वृक्ष को जड़ से उखाड़कर उनके ऊपर फेंका। तब उन्होंने उसके मस्तक पर अपने मूसल की एक ऐसी चोट की जिसके कारण उसका सिर फट गया तथा उससे शोणित की धारा बहने लगी। परंतु इतना होने पर भी उसने एक दूसरा वृक्ष उखाड़कर बलराम जी के ऊपर फेंका, जिसे उन्होंने अपने मूसल से तोड़ गिराया। तब वह बलराम जी से द्वंद्व युद्ध करने लगा। उस युद्ध को देखकर सब स्त्रियां अपने मन में अत्यंत घबरा गईं। हे राजन, जब बलराम जी ने उन स्त्रियों की अकुलाहट को देखा तो उन्होंने द्विविद को पकड़कर अपने दोनों हाथों से उसका कंठ ऐसा दबाया कि उनके नाक, कान तथा आंखों की राह से रुधिर निकलने लगा और उसकी मृत्यु हो गई। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी ने कहा, हे राजन, वह द्विविद नामक वानर त्रेता युग से किष्किंधा में रह रहा था, अतः बलभद्र जी ने उसे मुक्ति प्रदान की। अड़सठवां अध्याय samb vivah. श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, जब राजा दुर्योधन की पुत्री लक्ष्मणा विवाह के योग्य हुई तब उसने अनेक राजाओं को आमंत्रित करके स्वयंवर किया। श्री कृष्ण जी का पुत्र सांब भी इस समाचार को पा हस्तिनापुर में जा पहुंचा। वहां जब लक्ष्मणा अपने हाथ में वरमाला लिए सब राजाओं के पास होती हुई सांब के पास आई, उस समय सांब ने उसके स्वरूप पर मोहित होकर लक्ष्मणा का हाथ पकड़ लिया और उसे रथ पर बैठाकर द्वारका को चल दिया। उस समय जो अन्य राजा वहां उपस्थित थे उन्होंने अपने मन में यह विचार किया कि देखो, सांब राजकन्या को स्वयंवर में से जबरदस्ती उठा ले गया। इस प्रकार आपस में सम्मति करके कर्ण, विकर्ण, शल्य, भूरिश्रवा, यज्ञकेतु आदि राजा अपनी सेना लेकर सांब को पकड़ने के लिए चल दिए। मार्ग में जाकर उन्होंने सांब को चारों ओर से घेर लिया और उसे बंदी बनाकर दुर्योधन की सभा में ले आए। उस समय नारद जी ने हस्तिनापुर में आकर दुर्योधन को समझाया कि तुम द्वारकानाथ के पुत्र की भूल का ध्यान न करके उसे छोड़ दो। जब इतने पर भी वे लोग नहीं माने तो नारद जी ने द्वारका में जाकर राजा उग्रसेन को सब समाचार सुनाया।
यह सुनकर राजा उग्रसेन ने श्री श्याम बलराम तथा सभी यदुवंशियों को बुलाकर यह आज्ञा दी कि तुम सेना लेकर हस्तिनापुर चले जाओ और सांब को छुड़ा लाओ। राजा उग्रसेन की आज्ञा अनुसार जब श्री कृष्ण सेना लेकर हस्तिनापुर जाने को तैयार हुए तो बलराम जी ने उनसे कहा, हे भाई, कौरव हमारे संबंधी हैं, अतः छोटी सी बात के लिए सेना लेकर उचित नहीं है। मैं अकेला ही वहां जाकर उन्हें समझाए देता हूँ तथा सांब को ले आता हूँ। यदि वे मेरे समझाने पर भी न माने तब देखा जाएगा। जब श्री कृष्ण ने यह बात स्वीकार की तब बलराम जी अक्रूर आदि थोड़े से यदुवंशियों को साथ लेकर हस्तिनापुर पर जा पहुंचे। नगर के बाहर एक उद्यान में डेरा डालकर ठहर गए और अक्रूर द्वारा अपने आगमन का समाचार राजा दुर्योधन के पास भिजवा दिया। जब दुर्योधन ने बलराम जी का आगमन सुना तो वह भीष्म पितामह, द्रोणाचार्य, युधिष्ठिर आदि सब लोगों को साथ ले उनके पास जा पहुंचा तथा बलराम जी को प्रणाम कर बोला, हे प्रभु, जिस प्रकार आपने यहाँ पधार कर मुझे अपना दर्शन दिया है, उसी प्रकार अब अपने आने का कारण कहिए। यह सुनकर बलदेव जी ने उत्तर दिया, हे दुर्योधन, मैं राजा उग्रसेन का संदेश लेकर यहाँ आया हूँ। उन्होंने कहलाया है कि बालक सांब को तुम्हारे छह महारथियों ने पकड़कर अच्छा नहीं किया। यदि उससे अज्ञान में कोई अपराध हो गया था तो तुम लोगों को हमारे संबंध का विचार रखकर उसे कैद नहीं करना चाहिए था। अतः तुम उसे कैद से मुक्त कर लक्ष्मणा का विवाह उसके साथ कर दो। हे परीक्षित, बलराम जी के मुख से यह वचन सुन दुर्योधन क्रुद्ध होकर बोला, हे बलभद्र जी, आप उग्रसेन की बात मत कीजिए। चार दिन पहले उग्रसेन को कोई नहीं जानता था। जब से हमारे साथ नातेदारी हुई तभी से उनका सम्मान बढ़ा है। अब उन्होंने इस प्रकार का संदेश कहलाया है। हमें इस बात का बड़ा अचरज है कि वे द्वारका में पहुंचकर पिछली बातें भूल गए। अब रही बात सांब की, उसने ठिडाई करके हमारी कन्या को स्वयंवर से उठाकर ले जाना चाहा था। इस अपराध के कारण यदि हम उसे मार डालते तो भी कोई अनुचित बात न होती, परंतु हमने नातेदारी का ध्यान रखते हुए ऐसा नहीं किया। हे बलराम जी, जब तक भीष्म पितामह तथा द्रोणाचार्य जैसे शूरवीर हमारे साथ हैं, तब तक संसार में किसी की इतनी सामर्थ्य नहीं है जो हमसे युद्ध कर सके। यदुवंशियों की तो हस्ती ही क्या है जो उन्होंने ऐसा कहला भेजा है। परीक्षित, दुर्योधन के मुख से ऐसे कठोर वचन सुनकर बलराम जी ने हंसकर उद्धव आदि से कहा कि इन कौरवों की मूर्खता तो देखो कि जिन राजा उग्रसेन के चरणों में श्री कृष्ण अपना शीश नवाते हैं, उन्हीं के प्रति ये सब ऐसी बातें कर रहे हैं। अब मैं इन सबको यमुना में डुबाए बिना न मानूंगा। इतना कहकर श्री बलराम जी दुर्योधन से बोले, हे दुर्योधन, ज्ञानी मनुष्य आगे पीछे की बातों का विचार करके काम करते हैं और अज्ञानी बिना विचारे ही कर बैठते हैं, जिससे उन्हें दंड भोगना पड़ता है। तुमने अपने अभिमान में यह विचार नहीं किया कि मैं कैसी बातें कर रहा हूँ, अतः अब तुम अपने कहे का दंड पाओगे। इतना कहकर श्री बलराम जी ने अपने हल को पृथ्वी में गाड़ दिया तथा जब वे हस्तिनापुर को पृथ्वी समेत अपने हल से खींचकर यमुना नदी में डुबाने को हुए, उस समय भीष्म पितामह, धृतराष्ट्र आदि ने हाथ जोड़कर इस प्रकार कहा, हे दीनबंधु, आप अज्ञानी दुर्योधन की बात पर ध्यान देकर हस्तिनापुर के निरपराध मनुष्य के प्राण मत लीजिए। हम लोग सदैव राजा उग्रसेन की आज्ञा का पालन किया करेंगे। यह प्रार्थना सुनकर बलराम जी ने क्रोध शांत करके अपना हल पृथ्वी से बाहर निकाल लिया। राजा दुर्योधन ने लज्जित होकर बलराम जी से क्षमा मांगी तथा सांब को कैद से मुक्त कर विधि पूर्वक अपनी कन्या का विवाह उसके साथ कर दिया तथा बहुत सा द्रव्य, वस्त्र, आभूषण आदि दहेज में देकर उन्हें विदा किया। तब बलराम जी सांब तथा लक्ष्मणा को साथ लेकर द्वारकापुरी में आ पहुंचे और राजा उग्रसेन एवं श्री कृष्ण से सब हाल कह सुनाया। उनहत्तरवां अध्याय, नारद जी को श्री कृष्ण की माया का दर्शन। श्री शुकदेव जी बोले, हे परीक्षित, एक दिन नारद जी इंद्रपुरी में पहुंचे। वहां जाकर उन्होंने यह देखा कि इंद्र की दो स्त्रियां हैं, सो वे दोनों परस्पर झगड़ा कर रही हैं। यह देखकर नारद जी ने विचार किया कि जब इंद्र की दो स्त्रियां परस्पर सौत्याड़ाहा रखती हैं, तब श्री कृष्ण को तो सोलह सहस्त्र एक सौ आठ रानियां हैं, उन्हें वे कैसे प्रसन्न रख पाते होंगे। यह सोचकर नारद जी श्री कृष्ण की लीला देखने के लिए द्वारकापुरी में जा पहुंचे। द्वारकापुरी की शोभा ऐसी थी कि वहां सब और रत्न जड़ित स्वर्ण मंदिर बने हुए थे तथा वापी, कूप, तड़ाग आदि अपनी छटा दिखा रहे थे। वृक्षों पर बैठे हुए विविध प्रकार के पक्षी सुहानी बोलियां बोल रहे थे तथा शीतल मंद सुगंध पवन बहकर सबके हृदय को आनंदित बनाए रहती थी। बाजार, हाट, चौराहे आदि सब एक से एक सुंदर थे। उस शोभा को देखते हुए जब नारद जी रुक्मणी के भवन में पहुंचे तो यह देखा कि श्री श्याम सुंदर रत्न जड़ित सिंहासन पर बैठे हुए हैं तथा सहस्त्रों दासियों के रहते भी रुक्मणी स्वयं भगवान वैकुंठनाथ को पंखा झल रही है। जैसे ही श्री मुरली मनोहर ने नारद जी को आते हुए देखा, वैसे ही सिंहासन से उठकर उन्हें प्रणाम किया। तदुपरांत उन्हें अपने सिंहासन पर बैठा हाथ जोड़कर इस प्रकार कहने लगी, हे प्रभु, आज आपने कृपा करके मुझे अपना दर्शन देकर कृतार्थ किया है। अपने आप की क्या सेवा करूं? यह सुनकर नारद जी ने उत्तर दिया, हे त्रिलोकीनाथ, मैं तो आपके दर्शन करने के लिए यहाँ आया हूँ। आप मुझे यही वरदान दीजिए जिससे मेरे हृदय में आपके चरणों की भक्ति सदैव बनी रहे। इतना कहकर जब नारद जी वहां से विदा होकर सत्यभामा के घर गए तो वहां उन्होंने श्री मुरली मनोहर को सत्यभामा के साथ चौपड़ खेलते हुए देखा। वहां भी श्री हरि ने मुनिराज को दंडवत प्रणाम किया तथा मुनि आशीर्वाद देकर विनय स्तुति करने के उपरांत विदा हुए। फिर जब नारद जी जामवती के स्थान पर गए तो वहां उन्होंने श्री बांके बिहारी को तेल फुलेल लगवाते देखा। अतः नारद जी वहां से चुपचाप लौट आए। फिर कालिंदी के महल में जाकर उन्होंने श्री श्याम सुंदर को सोते हुए देखा।
इस प्रकार नारद जी अनेक भवनों में गए। अतः कहीं तो उन्होंने श्री हरि को पूजन करते देखा और कहीं ब्राह्मणों को भोजन कराते देखा, कहीं स्त्रियों के ऊपर फूल बरसाते, कहीं जल विहार करते, कहीं बच्चों को खिलाते, कहीं बलराम जी से अधर्मियों को मारने की सम्मति लेते, कहीं वसुदेव देवकी के पास बैठे हुए और कहीं चौपड़ खेलते हुए देखा। इस प्रकार नारद जी जितने भी घरों में गए, सभी जगह उन्होंने श्री बांके बिहारी को विविध प्रकार की लीलाएं करते हुए देखा। तब वे अपने मन में अत्यंत लज्जित होकर यह विचार करने लगे कि देखो, मैं अपने अज्ञान के कारण त्रिलोकीनाथ की परीक्षा लेने फिर रहा हूँ। उस समय अंतर्यामी श्री हरि ने उनके मन की बात को पहचान कर इस प्रकार पूछा, हे नारद जी, आपकी आज क्या दशा हो रही है? यह वचन सुनते ही नारद जी उनके चरणों में गिर पड़े तथा हाथ जोड़कर इस प्रकार कहने लगे, हे दीनबंधु, मैंने अपने अज्ञान के कारण आपकी परीक्षा लेने का विचार किया था, सो आप मेरा अपराध क्षमा करें। यह सुनकर श्री मुरली मनोहर ने प्रसन्न होकर कहा, हे मुने, तुम अपने मन में कोई संदेह मत करो। मेरी माया ऐसी बलवान है जो बड़े बड़े को भुलावों में डाल देती है। मुझे सब जीवों को उत्पन्न एवं रक्षा करने वाला समझो। मैं सगुण अवतार केवल इसलिए लेता हूँ जिससे लोग मेरे लीला चरित्रों को सुनकर भव सागर से पार उतर जाएं। मुने, तुम मेरा भजन किया करो। यह सुनकर नारद जी श्री वासुदेव जी से विदा लेकर हरि गुण गाते वीणा बजाते हुए चल दिए। फिर सत्यभामा के पास जाकर इस प्रकार बोले, हे सत्यभामा, श्री श्याम सुंदर तुझसे अधिक प्रीति रुक्मणी पर रखते हैं, सो तू उन्हें मुझे दान करके मुझसे फिर मोल ले ले, तो वे तुझसे अधिक प्रीति करने लगेंगे। यह सुनकर सत्यभामा ने श्री हरि से आज्ञा लेकर उन्हें नारद मुनि को दान कर दिया। तदुपरांत उनके बराबर स्वर्ण देकर उन्हें मोल लेने लगी। तो नारद जी ने केवल एक तुलसी दल लेकर मुरली मनोहर को उन्हें लौटा दिया। इस दिन से श्री श्याम सुंदर सत्यभामा से अधिक प्रीति करने लगे।